तो CID के Season 2 में दया सर की याताश जा चुकी है दया सर ये भूल चुके हैं कि वो एक CID अपसर है अभी वो खुद को एक नॉर्माल इंसान समझ रहे हैं और अपना ज़्यादा तर टाइम घर पर ही बिता रहे हैं इसी दोरान दया के मुलाकात एक लड़की से होती है जिस लड़की के साथ दया सर बातचीत करना शुरू करते हैं और धीरे धुरे उनकी जो ये रिलेशनसिप है ये प्यार में पतल जाता है लेकिन तब क्या होगा जब दया सर की आताश बापस आ जाएगी और उनको ये पता चलेगा कि उनकी जिन्दगी में श्रया नाम की एक लड़की है जिससे वो बे इंतहा महबुत करते हैं तो दोस्तो काफी और पड़ा सा सिच्वेशन होने वाला है CID के सीजन टू के इन एपिसोर्स में जहां पर दया सर के उपर हमला होने की बज़े से दया सर अपनी याताश खोने वाले हैं और याताश चाने के दोरान दया सर को घर पे रेस्ट करने के लिए बोला जाता है तो दया सर की याताश कब तक आएगी ये किसी को नहीं पता लेकिन दयासर जब अपने घर पर रह रहे होते हैं तब उनको एक लड़की से प्यार हो जाता है और वो लड़की भी दयासर से बेंतहा मुहबबत करती है लेकिन श्रया का क्या जो की दयासर से प्यार करती है सब कुछ हमें पता चलेगा सिसन टूमे